Assalamu alaikum and a very warm welcome to Dr. Nashreeva Salman and Skin Solutions और हम आपके साथ हैं, हमेशा की तरह हम आप से मुलाकात करने के लिए आए हैं, आप से पुछने के लिए हैं कि आप सब कैसे हैं और उसके साथ साथ कोई नो कोई ऐसा टॉपिक भी लेकर आते हैं, जिससे आपको कोई ऐसी इंफरमेशन दो सके हैं घर बैठके, कि आप अपनी कोई भी चीज जो के खराब हो रहे हैं या खराब हो सकते हैं इसको ठीक कर सकें regarding your hair,skin,neils and overall health also तो बताईएं आप सब लोग कैसे हैं, खैरीएत से हैं, क्या होआ है और आज का हमारा topic है जैसे के आपको बता है के हमारा आज का topic है अंडर आईस बेसिक्ली अंडर आईस या आईस के अराउंड जो area जो skin होती है वो हमारी बाकी face की skin और बाकी body की सिन से बहुँ होती है कैसे डिफ्रेंट होती है विकस यह सकी जो है यह थ्री टाइमस से पत्ली होती है थिन होती है और जल्दी भी होते हैं comparatively पार्थी स्किन के इस वर ठीक है अच्छा इसमें आज की टॉपिक में हमने दोनों चीज़े कवर करी हैं जी हम इसमें जो डार्कनेस है वो भी कवर करेंगे और उसके साथ साथ जो एंटाइ एजिंग या जो एजिंग से रिलेटिट हमारी आइस के अराउंड स्किन के उपर होता है उसको कैसे करेक्ट करना है उससे बचना कैसे है वो सब कुछ हम साथ ही इसमें कवर करेंगे ठीके जी अच्छा सबसे पहले हम आजाते हैं कि ज्यादा थर हमारे पास जो पेशिंट साते हैं और वो यंग होते हैं उनमें जो टॉप पे एक होता है वो होता है ड्रक स्ट का जी हां अर्ड का इसमें बहुत ज्याद का इसमें च्छाइब नहीं है और हैब और आजकर तो भी कुछ ज्यादा ही हो गया था तवीजन यह विंग जो यह जो लोग मतलब जैसे हम ने दो साल घर के अंदर गुजा रहें और और को लोग ता यह चीजहों का इतना ज्यादा यूज हो गया कि जिसकी वचह से और पिर हमारी उटीन्स डिस्टरब हो गी हमारी पार हमें काम पे नहीं जाना होता था शुबा या बच्छों नहीं चाना होता था सुड़ेंट्स बिचारे जो है वो घर के अंदर जो थे वो रहना रह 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 है तो वो भी गाज़ेट के थूँ ही हो रहा था अब यह जो इशू था इसकी बचा से देखा गया कि बहुत ज्यादा जो है वो डार्क सर्कल्स की कंप्लेई आना शुरू हो गई तक रूटीन ऐसी चेंज हुई कि उस रूटीन में रहते रहते यह सब कुछ होना शुरू ह अब आज आते हैं कि इसके लिए हमने देखना क्या होता है सबसे पहले होता है कि जब लाग सर्कल्स होना शुरू होते हैं तो लोग घर के अंदर अपनी रूटीन को चेक करते हैं अपनी लगाने वाली चीजे चुके एक डिली रूटीन की चीज होती है कि आपने मोईस्ट आपिसे भी करते हैं और वोंग रेम रेमेडिई इस को ही त्रा ुग रेमेडिस को भी ट्राय करते हैं अपिर को बाझतेики तो पर को जीए करते हैं तो फिर वो trilogy क Anyway बडीर के पास आए तो ड़क्तर में बेसे करना आपकी जो इतनी ज्यादा एक्स्ट्रा ओर्डिनरिली थिन होती है वैसे तो सभी की थिन होती है यहां से त्री टाइम्स जो है वो त्री फोर्स थिन होती है बाकी स्पेस की स्किन से लेकिन कुछ लोगों की पेस की स्किन में थिन होती है तो उन लोगों की जो आइस के रांट स्किन ह वो और ही ज्यादा पत्ली होती है, वो इतनी पत्ली होती है कि उसके अंदर से जो प्लट वैसल है वो नजर आ रहे होती है प्रफु के विवाद से भी इलाओ प्राइलु Hat एकनाट इलोजन ग्रेयेट है और उसके अग misli फसकालई यह माद ऊहता है ऑंग क्यो sah मिनकुल है अब यहां हुआ है अब जब यह इस तरह के जो होते हैं उनकी के बाइँ करने दोटाई हैं Major ज्दा ऐसके पेशेंट्स कोहम किया कैते है、 जो वाइटामिन की क्रीम क्रीम्स होते हैं उन talking वह जो अच्छी। होती है क्iquer हो गलद स्फेजन भा और डंट क्रीशOneTime कोहिती है पेशिट की आइस बहुत जादा हैं यानी कि अंदर को धसीवी आँख है जब उससे एक इलूजन क्रियेट होता है कि बहुत ही जादा डार कलर नजर आ रहा है एसे लोगों में फिलर को यूस करना भूँफ अच्छा रहता है क्योंकि जब हम फिलर यूस करते हैं और उस हेलो को फिल कर देते हैं फिलर नुचे भी लगता है और समट्राइम्स हमने यहां पर भी लगाना होता है ताकि आए जो है वो जादा ओपन और जादा खुडी रग या पिगमेंटिशन भी होते है या फिल्बार प्राउन की ही होते है यह अँ इसे लोकों हम भी हुटेर्ट तरह के स्थे दिशिणूाते हैं इसी क्र quello कि पीषिए प्रहुन करते हैं? तो यह तो हो गया हमारे पास कि अगर आपके dark circles है तो आप में क्या करना है अच्क अब आपको कुछ dark circles के हुल से home remedies में सब से top ky 왜 जो आती है, that isdat coffee आपने कुछ ही नहीं करना आपने जिए करना है कि आपने coffee रे याD पाउडर होता है घरों में अवेलेबल होता है आम हम यूज करे होते हैं उसमें आपने फियू ड्रॉप्स जाले हैं ताके वो मिक्स भी हो जाए और एक पेस्ट बन जाए उसको आपने अराम से यहां पर लगा लें ठीक है उसको आप यहां पर लगाएंगे इधर भी और आइ आप आप लगा लेंगे और उसको जो है वो एक लिस्ट 15-20 विनिट के लिए छोड़ें उसके बाद आपने अलका नीम गरम पानी लेके लेके कॉटन को इसके इंद उसको उतारना है रगर रगर के आपने बिल्कुल नहीं उतारना क्योंकि अगर आप रैसे करेंगे तो इंदेशन कास करने वादी चीज नहीं होती है प्लस उसके अंदर वाइटमिन E बहुत ज्यादा होता है और यह हैं करता है आपकी यह जो डर्क सब्स हैं इंको कम करने में और आपकी आइस को फ्रेशनाब करने में तो आपके कुछ नहीं करना आप खीने को अच्छी करा पा कुछ नहीं सुयाराईएर वाटर ने शुछ चीज अढर इसको अपने को अवर अप नहीं करने कि अज़के लगे लगा लेकर अपनी को अपमanton करना आपके अच्छी कर्णाब झॉड उसको लगा रहने थे अदीक आदे लिए अदे वाथा कुछ的話 यू साब अधे लिने अच्छा और बहुत पोटन एंटा ऑप्सिजन्ट होता है ग्रीन टी बी बहुत अच्छी रगी इसके लिए बहुत सिंपल आप पानी गरम करते हैं उसके अदर ग्रीन टी डाल देते हैं फ्रेश ग्रीन टी बनाएं और फिर उसको थोरा सा निकाल ले और उसको थंडा कर ले पर उसके अंदर पौटन जो है वो डिप करके और उसको फोटन से जो है यह आपने इसको लगा देना है आपको मैं थोड़ा से नीवटाना चाहती हूं कि मुव्मेंट क्या होनी चाहिए जिसके तू आप कोई भी चीज वगाएंगे जो भी चीज आपने लगानी है उसको आपने इस तरह से लगाना है आउटवर्ड एंड राउंड आप इसको लगाएंगे आप के अंदर जाने के लिए जाहर है कोई भी चीज तेतनी है तो आपने इस तरह से आउटवर्ड एंड राउंड और यह चोटी उंपली में से कम प्रेशर होता है तो इस बेटर के आप इसको ली उन्स करें ठीक है जब आपने कोई एप्लिकेशन लगानी है उसके लिए भी ही आप लगा सकते हैं जैसे कोई सरम लगाना है तो आप सिस तरह से क्षी में। इस तरह से भी मिला सकते हैं अब मैं आपकोते हुँ के वह हमारे चेजें क्या-क्या हैंशे मैं आपको बताया कि सब धिरे लिए बहुत Sitting C के यी तरह बहुत उझा रहती है so vitamin C प्रचान ठीक का उसके बाद है को डो कंसेस्टेंसी के लिञार है ए कि ये 5% है और ये फिखिटीन पर सेंगा है के हाँ 5 से यानिके low potency से शुरू करें और high potency पे जाएं और ऐसे भी कर सकते हैं के high potency पे जाएं स्टार्ट करें और low potency से उसको में ठेल करें ठीके अच्छा उसके बाद यह आपको vitamin K की क्रीक निखा रही हूँ यह बहुत काम की चीज है क्योंकि जैसे मैं आपको बताया कि जिन लोगों की स्किल बहुत जादा पतली होती है उसके अदर से वैसल्स नजर आरे होते हैं और उन वैसल्स का ही जो है वो एक इलूजिन कर रहा होता है लोगों के लिए लाइमिन के बहुत अच्छी है अच्छा उसके बाद जो है जिन लोगों की स्किन पतली होती है अरांड आइस उसके अंदर एक और प्रॉब्लम यह होती है इतनी पतली है उसका क्रें क्या उसके लिए क्लेशन का सरम है कॉलजिन एलस्टन जो है हमारी स्किन का सिमेंट है एक इस जुक जो मैं आप समझे जो में फैक्टर जो किस्टिन बनाते है वह यही है तो यह बहुत ज्यादा है इसको लगाना बहुत ज्यादा है और वह बहुत अच्छा रहता है कि आप इसको यूस कराएं उन लोगों को जिनकी स्किन बहुत ज्यादा थिन होती है अरांड आइस ठीक है अच्छा अब मैं आपको दिखाने लेगी हूं दो डूटा थाइवान की क्वीन्स हो मैं इसके लिखा रही हूं कि जिलोगों की प्रॉपर ब्राउन की डिस्कलरेशन या पिग्मेंटिशन होती है उनको आप कर दो दो जाए हूं के लिखाने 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 के ल निए एक कुछ रखुयेद ब्लड टेस्स बी कराते हैं जिसमें टॉप के बाता है ही्मोलोबिन, बर फर थी पर आज़ाई वाइटामीन डी के लवेल्स बिले लिए और मैंने इस और वाइट जो के वीमिन डी बाता है जो के बहुत हैं ही। और जमबर 3 पे आता है vitamin D, vitamin D जैसे आपको पता है कि हमारी body की immunity को अच्छा करता है, हमारी body की immunity और resistance उसका बेतर होगा, तो definitely हमारी जो dark circles है वो बेतर रह सकेगी, कि जो बेतर काम कर सकेगी, ठीके, तो यह हो गया, बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं, जो पर जिनको supplementation की जरूरत होते होते है होगा, पर खाने की जरूरत होते है, फ dif a क्या होते है लोगा कि टेस्थ इस और कुछा लूरत होते हैं अब नहीं थीफ कह रहा है। अगर थीफ canción को चुछ सबसे होगा है ? अब पर समझ लिए है यह सबसे इनिशन चीस हम करते हैं आष एपने जले सबसेियूं लेकिन जब हम infusions देते हैं medicine की तो उससे यह होता है कि जो आपकी absorption होती है वो क्या कहते है many folds बढ़ जाती है और जब वो इतनी अच्छी होती है तो पर आपको result भी जादा मिलता है Plus जिन लोगों की eyes जो है वो proper pigmented brown color की discoloration होती है उन में हम यह भी जाते हैं कि जो dead layer of skin है वो उतरे वो हट जाए जिस वकर वो उतरती है तो applications की absorption भी अच्छी होती है और यह method itself भी आपको result देता है ठीक है उसके बाद आजाता है कि और हम क्या करते हैं इसकें आजाता है carboxy therapy carboxy therapy में oxygen जो है वो इंफ्यूस की जाती है eyes के राउंड जब वो इंफ्यूस करते हैं तो आप देखेंगे कि obviously एक बहुत अच्छा और fresh look और fresh आपकी skin को जो है वो एक क्या कहते है look मिलेगा और वो इसलिए आता है कि आपको fresh oxygen दी जानी होती है ठीक है यह बहुत जहुरी है बहुत अच्छा method रहता है ऐसे लोगों के लिए चिन की all around the eyes जो है वो brown color की discoloration है तो उसके बाद आजाता है कि हम क्योंके साथ साथ एजिन की बात ही कर रहे है चाहिए एजिन अराउड थी इसकिन की बात कर रहे है तो आजा हमें कि क्योंके इसकिन थिन होती है तो इसके उपर fine lines भी चलती है इसे ड्राइए उट होती है सेंसिटिव भी ज्याद होती है और उसके साथ साथ ठीक है यह जो है आपको नजर आजा रोते हैं कि झो आपको आपको नजार आज़े हो और जो प्रॉष्ठी होते हैं और आपको एक्सिप्रेशन पर थे संग यह तो अपको डिंग पढ़ खागे हैं इन सब चीजों सेगर हम बचना चाते हैं तो उसके लिए बहुत ज़रूरी होता है कि ताम ल ये चार चीटों के लिए काम करता है ठीक है उसके अंदर फाइन लाइन्स है , रिंकल्स है डार्क छर्कल्स है और पफिया ठीक है इक चार चीटों के लिए काम करता है और ब्रिलियंट है, किसी भी skin type वाले को आप ये दे सकते हैं, बहुत ही excellent product है, outstanding results देता है, और maintenance के लिए भी आप इसको यूज़ कर वा सकते हैं, ठीक है, अचा जी, उसके बाद मैं आपको दिखा रहे हूं कि skin जो है, वो पती भी होती है, और age और time के साथ धलकना शुरू हो जाती है, तो हम tightening जाते हैं, अब जो मैं आपको दिखा रहे हूं cream, ये जो है, ये basically tightening करती है, ये eyes के around आप लगाना शुरू करेंगे, तो ये tightening करना शुरू करती है, या आपकी skin को maintain कराने में बहुत ज़दा help करेगी, skin धलकेगी आपके यांसे, ठीक है, तो ये basically tightening के लिए ह होती है, फिर हम आजाते हैं कि जो crinkle chiffon की तरह हम देख रहे हैं, कि wrinkles या फिर fine lines बहुत सारी हो रही होती है, age के साथ, time के साथ, तो फिर ये फिलर वाली cream मैं आपको दिखा रही हूं, ये फिलर वाली cream जो है, बहुत जबरदस्त रहती है, और ये हम यूज करवा सकते हैं as a maintenance fee or as a treatment fee, लेकिन याद रखें कि जिस वकर आपको wrinkles पढ़ चुके हैं और फिर आप doctor के पास आएंगे, तो फिर चीजे नगा के हम उसको delay नी कर सकते हैं, चीजे लगा के उसको correct नी कर सकते हैं, फिर उसकी correction जो है, वो definitely किसी ना किसी procedure के फूर ही करनी पड़ती है, अब हम आ दिखा गया है कि पफी आइस बहुत रहना शुद हो जाते हैं, या आप मोटे मोटे पफ्स बने वे होते हैं आएके नीचे, और वो रहते हैं हर वकत, यह age-related होते हैं और इसको खतम करने के लिए, de-puff करने के लिए injections होते हैं, I am not talking about fillers, I am not talking about any brightening injections, मैं बात कर रही हूँ, इसको de-puff in injections हो, ठीक है, यह injections लगाते हैं तो जो पफी areas होते हैं वो de-puff हो जाते हैं, जब आप इसको de-puff करते हैं तो आप देखेंगे के पुरे का पुरा लोखी चेंज हो जाएगा, और वो जो पफी eyes हमें बुरी लग रही होते हैं, वो cover हो जाएगा, ठीक है, और यह जो है, वो inject कर सकते हैं, आइस के around यहां तक, और इससे क्या फाइदा होता है, जो पुफाद बाली fine lines होते हैं, प्रेंकल शिपॉन के कप्रे की तरह, वो जो है, वो cover हो जाते हैं, ठीक है जी, उसके बाद हम आजाते हैं, थ्रेड्स, सम्टाइम्स हम यहां पे, थ्रेड्स मूस्ट होती है उस एर्या में और उससे आपको बहुत पर्फ पड़ेगा, उसके बाद हम आजाते हैं, और क्या चीज़ हम करते हैं, आप सब ने उसका नाम सुरा होगा, और फिलर्स हम यूज करते हैं, किसलिए कि हम चाहते हैं, कि अगर यहां पे depth है, आंखें अंगें अ जिसमें मैं आपको होग रेमिनी भी बताई हैं, और उसके साथ-साथ मैं आपको यही बता दिया है, कि पहले हम आपका अनलिस करके जब आपको जाएंगे, तो हम आपको अप्लिकेशन से ही स्टार्ट कराएंगे, लिकिन अगर अगर अप्लिकेशन यूज करने के जो है, वहमें आपको अनलिस करता है, तो फिर अप्लिकल बेस्ट प्रोसीजर उनकी तरह चाह सकते हैं, अब आपके फ्ट्टन पढ़ना श्रीफ हैं, मूनस्काय कहरे है, डार्क सिर्ट अनेमिया भी है, कोई टेक्स बताते हैं, डार्क सिर्ट लाइट हो जाएंगे, अच् के और उसके साथ साथ लगाने के लिए, मैंने दो क्रीम दिखाई एंग ग्लुटा थायवान की और उसके साथ मैंने आपको वाइटमिन सी भी दिखाया, ठीक है, आपके दोनों चीजे उसकर सकते हैं, बद याद रखे हैं, कि अगर आप इनीमिक हैं, तो आप कैसे ठीप हो दें आपने यूज किया हो और अच्छा हो, आप थोड़ा सा वेट करें में दिखाती हो, इसमें से भी द्राइशंपू दिखाएंगे, मैं आपको इसनी दिखारी हूं तक कि आपको अंदाजा हो जाए कि द्राइशंपू जोए हो कैसे बखें ठीक है, और यह आपको एजी जैसे मैं आपको यह वाला दिखारी हूं यह देखें यह है वो बिटीस्ट का है ठीक है यह वाला देखें यह वाला देखें यह वाला देखें यह बिटीस्ट का है और यह वाला ड्राइ शैंपू जो है यह अच्छी क्वालिटी का ड्राइ शैंपू है और जब आपको यूस आप उदर चले गए है और यह अवैलीबल हो यह नहीं हो ठीक है आपके चले चले गए है तो अवैलेबल हो यह नहीं हो ते जादा पर आपको अनलाइन अजाए है Moonspire कहें हैं आपकी tips बहुत अच्छी होती हैं और आप detail में answer करती हैं Thank you so much and my pleasure Boon Жा कहने मुझयानिये फेस कर सकते हैं क्यूं souvent क्यूंट उसकर सकते है और उसको एक फेस वाश रशे हो इनका मुझा कर दो में धगा नोचानी केद üstजलंू करता है और उसको छो कर सकते हैं के ऊते हैं सेयोंको चैनल ह्माहिर कि आग़ा प्र Здलाल्ड करते हैं वो सब आख जो रवइंग एक्शिन नहीं करना पड़ता थे कर्दें Moonsky供 साइक आपने कहा था आपने कहा था कि लूंभाट त्षाइद लूपरी शांपू से यह नहीं बता दें जो मार्केट में अविलिबल हो Moonsky供 उमने बहुत अवने बताया है आपको लॉरियल के शालपट फ्री शांपू इसके इलावा आपको किसके अवेलेबल है वो आ जाते हैं ट्रैसिमे के ठीक है दोनों कमपनी से वेलेबल है आप किसी का भी ले सकते हैं मुंश कायज करें है आपकी ख्री फिनेक में लिपल्म है कौन सी है रिंटर में बहुर जाते हैं चीलिलिबल है डुलिभल है इसके की क्रिणियों क्लिक में किसी नबर सदें था इसकाथ बनाप आनकिटे और मदा बीसकते हैं शाजिया हामिद कही है, असलाम अलेकुम, I'm your fan from 15 years, please suggest glowing and fairness cream for teenagers, वाव शाजिया, आप मुझे लास 15 years से ज़हे हो फॉलो कर रही है, thank you very much, अच्छा, जो teenagers हैं, उनके लिए, इस किसम की दो, जैसे मेरी क्रीम से खाई हैं, इस किसम की दो, जैसे मेरी क्रीम से खाई हैं, उनकी य चाहर एच, यूनिवर्सटी जरूर जाना होता है, रोस जाना होता है, wanna have a sunblock, और अगर वो देने sun protection नहीं रहें तो प्रिसके र्षेश नहीं जिएगे, उनकी उच्छी प्रिसकिन रहें उसमें आप लगबाले लेकिन अगर लेट भी हो गए है तो प्लीज जब भी जब भी जा सकते हैं जाएं और अपनी वैक्सिनेशन की सेकंड डोस लगबाले ठीक है हस्नैन मुगल कह रहे हैं Assalamualaikum मैम कैसी है आप मैं विकुल चीक हूं हस्नैन मैं मुझे आजकर बहुत अक्नी हो रही है इसमेक्स टैबलिट ले सकती हूं 5 दिनों के लिए जी आप ले सकती है लेकिन याद रखें कि यह जो होता है ना जो एंटिवाराटिक्स होते हैं यह आप अलोन नहीं ले सकते और अपने माइं में रखें अगर आप 5-7 दिन शाथ में चाहती है तो ले दे लिए उसके बाद ना ले और अगर आपके अकनी सेफ़ल नहीं हो रही है तो फिर आपने डॉक्टर को जरूर दिखाना है, ठीके, उसके बाद हफसा उबैद के रही है, एक दिन संब्रॉक ना लगाने की साइफेक्ट को एक नाइट क्रीम, जो संटैन रिमूव करती हो, चैंसल आउट कर सकते हैं, जो हम रोज राग को लगाते हैं, जो भी हम रोज पाता चलिए कि आप चलिए वह थाइट के बर माउंटेंस पर जैर वह एक आप में ठीकी नहीं होगी, ठीके, और अगर आप बीच पर जैर वह बर्न होगी है, तो तब भी एक आप में ठीकी नहीं होगी, राइट? बजीह, एफान के एए माँ को बोड़ी वच और बोड़ी मोईस्टराइजर वटा दे बजीह, जो हमारे कास होते हैं युटली पिर बहुत थोड़ी से एक्सपेंसिफ होते हैं comparatively तो आप कोशिश करें कि जिनका pH बैलन्स हो जो मॉइस्टराइजिंग हो वो सर्दियों में अच्छे लेंगे वो आप उसकर ले जो आप पुछ से खलीदना चाहती है अगर आप लेना चाहती है तो पिर आप लेने के नंबर्स डिस्प्रेय हो रहे हैं उसके कॉल करें कॉल कर अप लोगों से ही मिलने के लिए आती हूँ और आप लोगों के लिए ही आती ह often अप सरोगे है क्या के题 डोल क्लेंस करने के लिए हम एक लेम में मौलं को टोबल क्लिंज हो करने कंद सकते हैं? अचा इस तरीका क्या है? आप कोई से भी वेट को यूज कर सकते हैं मेकप रिमुळ यूज Surprise 2 कि यूज YOU कर सकते हैं या भी आप यूज कर सकते हैं यूज कर सकते हैंишज ढिला की यूज तर केसे यूजff कर दिखके आप इसके बाद आप च्लेंजिंग करनें अधिल साइ.. विडिक अपृ में लिए ला यटी तो के नमी होटी एप सब्सक्राय का लो Kyai, क्या आपP GA करने की यूज़िय। जी यह इंट बिल्कुल नी कर सकते जैनर मेहमत के लिए I always answer the question rightly but not one a single time hoping to see my name as lucky winner someday short आप बार बार answer भेजें क्योंकि जो मैंने last time question पूचा था उसकी balloting हमने इस week में कर देनी है और फिर मैं जो coming week in this session होगा उसके इंदर मैं पूचा था कि जो वाइपनिंग पिल्स होती है उसका जो common most common ingredient है उनमें क्या पुता है ठीक है आपने उस इंडियेंट का नाम पताना है आप सब बाद के लिए मैंस्टेफ पेस्वाश और मैंस्टेफ क्लीन अपने पेशेंस को रेकेमेंट करती है आपने क्या ने जी मैं यह दोनों चीज़े रेकेमें नहीं करती है जैने महमत कहरी है I admire your dedication to come live every week despite being busy all the way बड़ मुझे आपने मुझे बात करके और मुनकार करके अच्छा लगता है वजीह अरपान कहरी है मैं मेरे 2C section हुए है आप मेरी बाक में रहता है कुछ बता दें वैसे वजीह यह ज्यादा तर कुछ अर्षा रहने के पात ठीफ हो जाता है अगर आपको persist कर रहा है तो इस बेटर के आप एक तफा और्थोपेडिक को दिखा दें हड्यों माला जो डॉक्टर होता है उसको एक दुपा दिखा दें बताने से कुछ नहीं होगा आपको अपनी पॉजिशन भी देखने पड़ेगी कि आपको किस पॉजिशन में क्या होता है क्यूंकि वजो पाइनल अनस्थीश्या होता है उसकी वज़ह से आपको दर्द रहनी होती है इस बेटर कि आप एक दफा डॉक्टर को दिखा दें हड्यों के जो डॉक्टर होते हैं और्थोपेड से होते हैं उनको दिखा दें वो आपको हेल्प आउट कर देंगे कि अगर तो आपकी पुजिशन ये क्या चीज़ सही रखने से वो सही रह सकता है या कोई उनों आप मेडिसन ऐसी एट करी है तो वो आपको दे देगे हम सब बैट के लिए बालों को सिल्की एंड स्मूथ करने के लिए कोई पोड़िब सेरम बता दें अच्छा जी मैं दिखाते हम एक दोनों लेआए करा टॉक्स वाला भी लेया दूसरा बैट रेस्ट वह लेए अच्छा देखें जो बालों की चीज़ें होती है जैसे अगर इसकी चीज़ें की कि चीज़ें की बनाचना अगर एक तोटिए उतना च्छा नहीं होता जितनी है च्छी क्वालिटी होगी उतना च्छा ही बिचा ठीक है मैं अपको यहां पर दो दिखाने लगी हूँ वेट हेर उसकर सकते हैं ठीक है यह गहां बहुत अची क्वाल वर रहे नहीं हो जा चाहिए हो जा और पुरी इफ पर अप प्रमेशन चाहिए हो तो थो क्रिक नूमर्स को नहीं हो पर उदिख पॉल कर सकते हैं हस्तना आप मोगल कहा है असलाम अलेकूम पायम जी वालिकूम असलाम हबसाब वेर के लिए एंजॉय वर अभी सेशन थैंक यू बच्छ हबसाब असना अभूर कह रहे हैं सलाम एकुम बायाम बीसी कंपनी की पील और एक्सपॉलियेट का प्रॉडक्ट अकट्टी यूज कर सकते हैं एक टाइम में यूज करने के लिए एक टाइम में यूज करने के लिए जी एक टाइम में यूज हो सकता है एक टाइम में जब यूज करना होता है उसका तरीका क्या होता है सब से पहले आप क्लीज़ ज़ेंगे कर Deputy करेंगे लचे की ऊप्लिड़ करेंगे एक सामयन ह्टनि के पाद यूज़ करेंगे वहां मास्क ओर अधो यूज करेंगे जो आपकते अ कि बैस करते हैं इसके बाद ममास्टराइजर does जी बिल्कूल कर सकते है मैं रजाली कह रहे हैं मेरे हस्बेंट की हेर फ्रांट सी कम हो गए है क्या ही रूस करें अच्छा सबसे पहले तो जादा अच्छा तो यह है कि आप माइनॉपसिजल की स्प्रेय जो है 2.5% उससे स्टार्ट करें उसको लगाना शुदू करें उसको एट लीस्ट क्रीमांस लगाए और पर उसका रिजल्ट देखें ठीक है अनीला राजा करी है एक एक परसंट पील यूजए करने के बाद ống है किसे लीज़ते हैं और शुद करने के बाद उसको टोनर आइप लाईट पर सकते हैं जी आप बिल्दक्री करकते हैं हुझे नी परता आप कुन सा एह एक पर संट इंग पर संट चुज़ करने के उंकि दिफरिंट तरह के वहते उसके बाद अनीला राजा कह रही है अससलाम अलेकूम डॉक्टर साहिवा आपने मुझे एक लुट विट कैप्सुल दिये थे कितने मंथ तक लुट करने है और इनका रिजल्ट कब तक मिलेगा आपकी प्रिस्क्रिप्शिन पढ़ें उसके ऊपर और या पर मैंने जहाएंग साहिए अन एक तक में पूट रहते हैं असने कोई हर्च नहीं है और यूजिली जो है वो पीप को आप 10-15 देज में एक लफा यूज तक मतल्लि जल्दी यूजदी यूजदी ना करें 15 देज तक तक अच्छा रहता है और आप यूज़ करते रह सकतें लंडे उससे कृष नहीं है असदेन मोगल कहरे है एसलाम अलेकुम माम आइलाइश की ग्रोथ के लिए कोई टिप बता दें यार उसकी कोई टिप में इकर आप चाहते हैं कि आपको तो त्राइटें गोल तो फिर जो है वो आप जो होता है भो लगा सकते है ठीक है इस बिट मैसी ट्राइपना है तो आप कर लें ठीक है घर से यही नहीं आपको बतावने उसके लाबने अच्छा उसके बाद ट्रावलिंग इन विलिश लॉक्स कहीं माम दर्मफूचर ब्राइपनिंग सेरम में अलपा अगर है तो कितने प आप जिसको ब्राइपनिंग सेरम के रही है वो वाइटमिन ए के साथ है और उसके अदर वाइटमिन ए जो है वो तू पसेंट है उससे जादा नहीं है ठीक है सभा कान कहीं मैं आइस के अराउंड और ऊपर बहुत डार्कनेस है सभा हमने पूरे का पूरा सेशन पर किया है आप इसको दुबारा देखें और जो भी चीज आपको समझ आ रही है कि उसमें मैंने सारी चीज़े कवर करने की कोशिश के लिए तो आपके लिए प्रोप्रियेट चीज़ों आप इसको पिकन चूस कर सकते हैं वाजिया एफ़ान के लिए मैं डार्क नेट को ठीक करने के और उसमें से आपको सारी इंफरमेशन में जाएए नहसान भूगल कह रहे हैं साराम लेकुमाया मेरा एक साल का बिटा पहुत वीक है अगर पैरी क्यों मिल्क में मिक्स मिल्क में मिक्स करके देज सकते हैं क्या विसकोल है और उसे बच्छों के लिए पेरिंस क्या करें इस बारे में हम पेरिंस बहुत परिशान है अचा वह चीज बिताना चाहती हम इए सारे बच्चे ज़ए वो डिफरेंट होते हैं ऐसा बिलकुल होका कि हर बच्चा ज़ए वोगी स्टैंडर्ड तरीका है और उसमें बच्चे ने खाना है और इतना खाना है और सारे बच्चे एक जासे होगे एक जासे उनकी बोडी होगी और एक जासे उनकी हाइट पड़ेगी एक जासे हमका वेड़ेगा ऐसा बिल्कुल होता मaurus होती है वह कुछ ज़यादा परेशान, इसली ही कि उसके लगता है कि जिस dough year चृत बस्가 कुछ नहींद खाता दूसरे का बच्चा जो रहा है है मोटो रहा है प्यारा हो रहा है मेरा बच्छा जो तो हम इतनी सों हम गोरी अथ मेरा जिस इतनी ę मतलब वो बच्चा आप उसको सुबह से लिए के रात तक में खिलाले उसमें मोटा या चबी नहीं होना तो उसमें नहीं होना ठीक है मैं आपको यह कहना चाहते हूं कि पीडिया शोर देतो सकते हैं लेकिन जब आप पीडिया शोर देंगी तो आप देखेंगी कि इतना है वह बच्चा बिल्कुली कुछ और कुछ नहीं खाएगा सारा दें कुछ नहीं खाएगा तो आप ऐसा करें कि आप नाच्रल चीजों के ऊपर रखें उसे नाच्रल चीजों में डिफरेंट डिफरेंट चीजें ट्राइक राएगा उसके पीछे ना भागे बहुत ना भागें उसके बिफरेंट शकल की बना के आप रख दिया टरें और उसको भूख लगेगी यार खुछ तो खाएगा यह तो नहीं हो सकता ना कि वह पांच- प्शेसे गर्ढाइब होई इसे टाचकर्ने देगे व से टाचकर्ने देगे हैं। यह न भी आप पसन्ते पिस्ट एंधेडा है मोंढहें झाहिए इसको सेले हैं प्रेस्ट दें कि क Almost बारवाद शेज करते हैं जाए जाए भारघेम्ग से दें क că्शे Help पर नहीं भी पसान आती कि हर बच्चे कर टेस्ट फर्क होता है और उसको नहीं अच्छी लगती है तो उसको खाता नहीं है लेकिन आप कोशिश करें कि आप बच्चे को नाचुरली जितनी भी चीज़ें आप खुद बना के दे सकती हैं उसको मुटलिफ colors की और मुटलिफ different colorful dishes में different तरीके से प्रिजेंट करके रख दिया करें और उसको वो चीज़ ना दें वारबार जो खाना चाहता है ताकि वो different चीज़ें ट्राय करें और उनको खाया लेकिन अगर उसका पेट भर जाएगा तो फिर तो गुर्णी खाएगा और पीलिया शोर के साथ यह होता है कि वो आप खिलाते हैं बच्चे तो तो बच्चा पी लेता है तो तो यह वार ही कुछ नीख नी खाता है तो आप कुछ नी खाता ज्युकी शोरी अकप अपुछ नी खाता और दूसरी बात यह है कि अगर वो एक्टिव है और अगर वो मोटा नहीं भी होता, एनर्जाटिक रहता है, खेलता है, बोलता है, सारे के सारे माल स्टों उसके ठीक है तो पर इतना परिशान नाम है, वो अपने टाइम पर बड़ा भी होगा, अपने टाइम पर मोटा भी और अब मिलेगे आपसे नेक्स वीक, और नेक्स वीक के सेशन के अंदर जो है, वो मैं आण्स करूँगी, जो के फिनल है, और अपना बहुत फैल रखें, और खुश रहें, और बिल्कुल पॉजिटिव रहें, और मैं फिर से कहूंगी, पहले भी बार बार कहती रहीं अला हाफिस, नेक्स ताइम आपसे फिर मुलकात होगी, एक नए राफिस साथ.